व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप घर पर बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नमकीन कैसे बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात ये है कि ये नमकीन हमने shakarkand से बनाई है। यकीन नहीं आ रहा होगा ना तो इतनी टेस्टी नमकीन shakarkand से बनती है। जी हाँ, तो वीडियो को आपने फुल वॉच करना है ताकि कोई भी अहम पार्ट आपसे वीडियो का मिस ना हो। तो मैंने यहाँ पर shakarkand ली थी, इसको मैंने स्किन निकाल लिया है और अच्छे से मैंने इसको वॉश कर लिया था। आप चाहें तो वॉश करने के बाद डायरेक्ट ग्रेट कर सकते हैं, छिलका उतारे या ना उतारे आपकी मर्ज़ी है। और ये देखिए इस तरीके से आपने क्या करना है, इसको कद्दूकस करना है। तो मैंने यहाँ पर ना जो मोटी वाली साइड होती है ना कद्दूकस की, उससे मैं यहाँ पर ग्रेट कर रही हूँ ताकि इसके ना हमें लंबे लंबे थ्रेड्स मिल सके। तो हमें इसके लच्छे बनाने हैं, तो आपने इसको इस तरीके से ग्रेट करना है। जैसे जैसे आप ग्रेट करते जाएँ साथ के साथ पानी में डालते जाएँ ताकि ये लच्छे काले ना पड़ें। तो मैंने सारी कद्दू shakarkand को ना कद्दूकस कर लिया था और पानी में डाल लिया। अब दो से तीन पानी के साथ अच्छे से वॉश करके इसका एक्स्ट्रा पानी जो है ना वो हम निकाल देंगे और इसको ना हमने ड्राई करना है। तो मैंने यहाँ पर ना एक कपड़ा बिछा लिया है और इसका एक्स्ट्रा पानी निकालने के बाद इसके लच्छों को इस तरीके से फैला देंगे ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म हो जाए और ये ड्राई हो जाए। ये जब तक ड्राई हो रहा है यहाँ पर साथ ही ना मैंने तीन आलू लिए हैं। कच्चा आलू है, नया वाला आलू है जिसे चिप्स वाला आलू भी बोलते हैं। इससे भी बहुत अच्छे क्रिस्पी नमकीन बनकर तैयार होती है। तो इसको भी हम क्या करेंगे, ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो सिर्फ shakarkand से भी बना सकते हैं, बहुत अच्छी नमकीन बनकर तैयार होती है। आलू के लच्छों को भी मैंने पानी में डाल दिया है और फिर एक से दो पानी के साथ धोकर सेम प्रोसेस करेंगे। इन्हें भी हम क्या करेंगे, टॉवल पर या या कपड़े पर इस तरीके से फैला देंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा पानी जो है ना वो निकल जाए और इनमें से मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। इनको ड्राई होने में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ऐसे ही कपड़े पर फैला दीजिए पंखे के नीचे, पाँच से सात मिनट लगते हैं और ये थोड़े से ड्राई हो जाते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर ना पैन में ऑयल लिया है। आपने ऑयल जो है ना वो आधा रखना है क्योंकि जब इसको हम फ्राई करेंगे तो ये ऊपर तक आता है ऑयल और छींटे आते हैं, तो इस बात का ख़ास ध्यान रखें। जब ऑयल अच्छा गर्म हो जाए ना, तेज़ गर्म, तब आपने लच्छों को इसमें फ्राई करना है। कि देखिए इस तरीके से मैं थोड़े थोड़े ऐड करती हूँ, बबल्स ऊपर तक आते हैं और पैन फुल हो जाता है, तो इसलिए आपने ऑयल का ख़ास ध्यान रखना है। और आपने यूज़ किया हुआ ऑयल इस्तेमाल नहीं करना, मतलब जैसे हम पकौड़े वगैरह तल लेते हैं उसका बचा हुआ ऑयल होता है उसमें आप फ्राई करें, तो आपने इसके लिए फ्रेश ऑयल ही यूज़ करना है। और इस तरीके से आपने फॉक की मदद से चलाते हुए इन्हें अच्छे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। बस देखिए हल्का सा कलर चेंज करना है आपने, इनको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना वरना ये देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। तो जैसे हल्का लाइट गोल्डन कलर आए आपने इन्हें झारे पर निकाल लेना है। इस तरीके से हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। ये देखिए निकालने के बाद आपने क्या करना है, पेपर पर या किसी अखबार पर आपने इसको फैला देना ताकि इस जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाए। तो मैंने सारे लच्छों को निकाल लिया, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। इस तरीके से हम सारे लच्छों को फ्राई करेंगे। बाद में ऑयल में आपने क्या करना है, बादाम लिए मैंने यहाँ पर दस से बारह, इनको अच्छे सा गोल्डन ब्राउन होने तक क्रिस्पी कर लेंगे।
सेम प्रोसेस करेंगे काजू के साथ। ये ड्राई फ्रूट डालकर नमकीन का टेस्ट ना डबल हो जाता है, तो ड्राई वो काजू को भी हम थोड़ा सुनहरा होने तक अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने ना मखाना लिया है एक कप और मखाने को भी हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे और क्रिस्पी होने तक। सब मैंने ना करी पत्ता भी फ्राई किया था इसी तरीके से छन्नी में रखकर, वो मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ। तो इन सारी चीज़ों से नमकीन का टेस्ट ना डबल हो जाता है। ये देखिए, मैंने ना यहाँ टिश्यू पेपर के ऊपर सारी नमकीन निकाल ली थी। इससे एक्स्ट्रा ऑयल जो है ना वो पेपर के अंदर चला जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होती है। तो ये हमारे शकरकंद वाले लच्छे हैं और जो आलू से हमने बनाए थे वो दूसरे बाउल में है। आप देख सकते हैं दोनों लच्छे काफ़ी अच्छे और क्रिस्पी बने हैं। अब दोनों को मैंने एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें डाल दिए हैं तले हुए बादाम और काजू और मखाना और करी पत्ता। इससे इनका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। शकरकंद से बनने वाली नमकीन को आप व्रत में भी खा सकते हैं। अब टेस्ट के लिए यहाँ पर मैंने आधा छोटी चम्मच इसमें नमक और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है। इसमें हल्के मसाले जाएंगे क्योंकि इस नमकीन के अंदर थोड़ी सी मिठास होती है, तो इसमें लाइट मसालों से इसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है। इसका खुद का अपना एक फ्लेवर होता है। गर्मा गर्म चाय के साथ ये नमकीन आपको बहुत ही मज़े की लगेगी। तो आपने हल्के हाथों से मिक्स करना है। अगर आप ज़्यादा ज़ोरों से हिलाएंगे तो ये नमकीन जो है ना वो टूट जाएगी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची होती है। तो चाय के साथ ऐसी चीज़ें काफ़ी अच्छी लगती हैं और इसको ना आप बनाकर तीन से चार महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो बस सारे मसाले नमकीन के अंदर अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और ये नमकीन बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। तो झटपट बनकर तैयार हो चुकी है। बाज़ार से आप महंगी वाली जो नमकीन लेकर आते हैं तो ये इस तरीके का मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है। गर्मा गर्म चाय के साथ मैं तो जा रही हूँ अपनी नमकीन को एंजॉय करने। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching this video.